नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टॉक मार्केट की कुछ बड़ी खबरें जो आप लोगों को ध्यान में रखनी है। सोमवार के दिन सबसे पहली खबर निकल के आ रही है MapMyIndia C info system इस कंपनी को लेकर। कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ चुका है। सारी अमाउंट सब वो लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट है, ये दो हज़ार तेईस का रिजल्ट है और ये दो हज़ार बाईस का रिजल्ट है। ठीक है, कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर में 8,293 लाख रुपीस का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम में लगातार ग्रोथ देखने को मिलता है। बाकी ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपनी की इनकम 24,199 लाख रुपीस से 31,576 लाख रुपीस के ऊपर पहुंच चुकी है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर एम्प्लॉय की कॉस्ट, टेक्निकल कॉस्ट एंड ये सभी प्रकार की कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंडिचर देखने को मिल जाता है 4,844 लाख रुपीस का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर जिस प्रकार से इनकम बढ़ी है वैसे वैसे करके कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़े हैं। बाकी यार ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपनी के एक्सपेंस में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट 2,831 लाख रुपीस का देखने को मिल जाता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट्स में गिरावट आई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के प्रॉफिट्स में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर कंपनी का प्रॉफिट 8,707 लाख रुपीस से 10,753 लाख रुपीस पर पहुंच चुका है। बाकी इस कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो 5.09 रुपीस पर कंपनी का ईपीएस ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कम हुआ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपनी के ईपीएस में एक अच्छा ग्रोथ है। अभी यहाँ पर इस कंपनी की तरफ से डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट हुआ है, जिसकी record date and ex date company annual general meeting के अंदर बताने वाली है। इसका इम्पैक्ट कंपनी के शेयर के ऊपर मेरे हिसाब से पॉजिटिव ही पड़ना चाहिए, क्योंकि यार रिजल्ट इस कंपनी के ओवरऑल यहाँ पर से ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर अच्छे है। बाकी यार क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट्स में डाउनफॉल आने की वजह से हो सकता है कि आने वाले समय में मार्केट में थोड़ा प्रेशर क्रिएट हो। वैसे भी ये कंपनी का शेयर का वैल्यूएशन है वो पचास पंचावन के प्राइस टू अर्निंग रेशियो के ऊपर कंपनी का शेयर ट्रेड हो रहा है, तो वैल्यूएशन के हिसाब से थोड़ा सा महंगा शेयर है, तो उस हिसाब से देखने जाए तो गिरावट आती है तो कंपनी का शेयर नौ सौ रुपये से भी नीचे जा सकता है। ठीक है, बाकी यार इस कंपनी के शेयर में आप लोगों को एक ही सलाह है, जो आप लोग इन्वेस्टेड हो, लॉस में हो, बहुत ज़्यादा हाई पॉसिबिलिटी से लॉस में ही होंगे, तो लॉस को होल्ड करने में ज़्यादा समझदारी है। ये कंपनी का बिजनेस मॉडल आप लोगों को नहीं पता है तो कमेंट सेक्शन में बता देना, आप लोगों के लिए मैं एक शॉर्ट वीडियो बनाकर दे दूंगा जहां पर कंपनी का पूरा डिटेल बिजनेस मॉडल मैं समझाऊंगा। ठीक है, बाकी यार इस कंपनी का यहाँ पर से जो इस कंपनी के अंदर आप लोग जो लॉस में हो ना, तो एक ही चीज़ मैं बोलूँगा, कंपनी के शेयर में यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। वापस से कंपनी के शेयर में रिवर्सल आएगा, थोड़ा टाइम लगेगा एक डेढ़ साल का, ठीक है। बाकी यार इस कंपनी के शेयर में बाय ऑन डिप करने का मौका आएगा तो भी आप लोगों को मैं बता दूंगा। अभी यहाँ पर से स्टॉक मार्केट की कुछ बाकी खबरें भी देख लेते हैं। सबसे पहली खबर यहाँ पर निकल के आ रही है Reliance इंडस्ट्रीज़ को लेकर। Reliance की एक कंपनी है Reliance रिटेल, उसका एक यहाँ पर Reliance कंज्यूमर करके इनका यहाँ पर बिजनेस चलता है। तो वहाँ पर कंपनी ने दो बड़े एक्विजिशन की है। एक तो बेवरेज सेक्टर की एक कंपनी है रस्कीक करके, तो यार इस कंपनी के यहाँ पर से इस कंपनी को पूरी तरीके से खरीद लिया है। और जो कैंडी मार्केट की एक कंपनी है टॉफ़ी मैन करके, तो यार इसको भी यहाँ पर कंपनी ने खरीद लिया है। ये दोनों ही कंपनियाँ अभी Reliance रिटेल वेंचर लिमिटेड इस कंपनी के अंडर में आ जाएगी, ठीक है। तो ये एक यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है Reliance इंडस्ट्रीज़ की तरफ से। इसी के साथ साथ कंपनी का दूसरा यहाँ पर से अपडेट ये है कि भाई Reliance इंडस्ट्री अभी यहाँ पर बताया जा रहा था कि भाई रिपोर्ट्स के द्वारा कि भाई कंपनी यहाँ पर अपने न्यू एनर्जी बिजनेस को Reliance इंडस्ट्रीज़ के साथ मर्ज कर देगी एंड ये सारी खबरें आ रही थी। तो इसके ऊपर Reliance इंडस्ट्रीज़ ने क्लैरिफाई कर दिया है कि भाई इसको लेकर ये जो मर्जर का प्लान था इसको लेकर यहाँ पर कंपनी ने बोला कि ये प्लान है विड्रॉ कर दिया गया है, ठीक है। तो ये एक यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है जिसकी वजह से आप लोग Reliance इंडस्ट्रीज़ के शेयर को नज़र में रख के चलना। रिसेंटली इस कंपनी के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स भी आए। क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स यहाँ पर अच्छे देखने को मिले है, एक्सपेक्टेशन के मुताबिक कंपनी का परफॉर्मेंस है। बाकी यार अभी मार्केट का रिएक्शन देखना पड़ेगा कि कैसा रहता है। मेरे को ऐसा लगता है कि यार कंपनी के शेयर में तेजी आती है तो यार ईजिली ये कंपनी का शेयर नए हाइस की तरफ जा सकता है। मतलब कंपनी के शेयर में आ, मतलब पिछले कुछ टाइम से ये कंपनी का शेयर यही एक रेंज के अंदर चल रहा है ना, आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। एक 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 रेंज यहाँ पर कंपनी के शेयर में चल रही है, ठीक है। तो इसको यहाँ पर कंपनी का शेयर ब्रेकआउट कर सकता है जो आने वाले समय में तेजी आती है तो। बाकी यार इससे नीचे गिरने की पॉसिबिलिटीज़ कम है, नीचे गिरेगा तो मैक्सिमम से मैक्सिमम बाईस सौ रुपये के आसपास वापस से जा सकता है, वहाँ से वापस से कंपनी का शेयर बाउंस बैक कर सकता है, ठीक है। बाकी अगली खबर निकल के आ रही है HDFC को लेकर। HDFC एक बहुत ही बड़ा प्लान कर रहा है। HDFC अगर आप लोगों को पता ही होगा कि भाई HDFC AMC है वो HDFC bank के साथ मर्ज होने वाली है, तो ये तो यहाँ पर पता ही होगा। अभी यहाँ पर सेबी की तरफ से इस मर्जर को लेकर कंट्रोलिंग स्टेक को यहाँ पर ट्रांसफर करने को लेकर अप्रूवल मिल चुका है। अभी आने वाले समय में HDFC AMC है वो A H H D F C bank का यहाँ पर एक पार्ट हो जाएगी, ठीक है। उससे पहले कंपनी ने यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा ये भी यहाँ पर स्टेप लिया है। HDFC का आप लोगों को पता होगा, एक तो HDFC AMC करके यहाँ पर इनकी कंपनी है, ठीक है, जो यहाँ पर AMC market में काम करती है। और इसी के साथ साथ दूसरी यहाँ पर कंपनी HDFC bank जो बैंकिंग इंडस्ट्री के अंदर कामकाज करती है। उसके बाद लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर की एक यहाँ पर कंपनी देखने को मिलती है HDFC life, जो यहाँ पर शेयर मार्केट में लिस्टेड भी है। और एक और कंपनी है HDFC Ergo करके। तो यार ये ये सभी कंपनियां हैं ना, उसके अंदर कंपनी ने क्या किया है अभी रिसेंटली ऑलरेडी इस कंपनी, इन दोनों कंपनियों के अंदर तो कंपनी का मेजोरिटी कंट्रोलिंग स्टेक है ही। अभी यहाँ पर से इन्होंने क्या किया, H D F C life and H D F C Ergo करके ये दोनों कंपनियों के अंदर इन्होंने 50% से ज़्यादा की हिस्सेदारी वापस से खरीद ली है। मतलब पहले इनके पास 50% से कम की हिस्सेदारी थी, तो यार अभी यहाँ पर क्या किया, 50% से ज़्यादा की हिस्सेदारी इन्होंने खरीद ली है, ठीक है। तो इसकी वजह से आप लोग HDFC Bank को नज़र में रख के चलना। मेरे को पर्सनली ऐसा लगता है कि यार कुछ बड़ा प्लान किया जा रहा है। ये सारी कंपनियों को सेंट्रलाइज करने के बाद HDFC Bank में एक बहुत ही बड़ा यहाँ पर से स्टेप लिया जाएगा। कंपनी के शेयर में यहाँ पर एक अच्छी तेजी आ सकती है। इसलिए वह आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगा, HDFC के अंदर इन्वेस्टेड हो HDFC Bank में तो ज़रूर से होल्ड एंड कंटिन्यू करके चलना। कंपनी लॉन्ग टर्म में अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखा सकती है, ठीक है। अगली खबर निकल के आ रही है Vedanta को लेकर। कंपनी ने यहाँ पर Hindustan Zinc के जो यहाँ पर शेयर्स है उसको वापस से प्लेज कर दिया है और यहाँ पर शेयर्स प्लेज किए गए हैं लोन पर्पस के लिए। कंपनी ने यहाँ पर से इस चीज़ को क्यों किया है, तो यार कंपनी ने यहाँ पर सबसे पहले 2.44% जो स्टेक है वो यहाँ पर प्लेज कर दिया है और इसके लिए इन्होंने यहाँ पर टोटल 15 करोड़ रुपए का टर्म लोन यहाँ पर लिया है, ठीक है। तो ये एक यहाँ पर अपडेट है, कोलेट्रल यहाँ पर वाया टर्म लोन लिया है। तो यार इस कंपनी ने ये 1500 करोड़ रुपए का लोन तो ले लिया, अभी दिक्कत कहाँ पर आ रही है पता है, इस कंपनी का यहाँ पर Hindustan Zinc है ना, वो यहाँ पर अपने एक्सपेंडिचर लोन, ये यहाँ पर लोन का कहाँ पर यूज़ करने वाली है, तो वर्किंग कैपिटल एक्सपेंडिचर, डेट्स को रिपेमेंट एंड प्रीपेमेंट के लिए, ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर के लिए ये कंपनी पैसा यहाँ पर से उठा रही है, ठीक है। तो भाई वर्किंग कैपिटल के लिए कंपनी को पैसों की ज़रूरत पड़ रही है कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए, तो मतलब कंपनी की हालत अभी यहाँ पर थोड़ी अच्छी नहीं चल रही है, ठीक है। तो ये एक यहाँ पर नेगेटिव खबर है Vedanta को लेकर और उसी के साथ साथ Hindustan Zinc को लेकर, जो आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। अभी यहाँ पर से इन दोनों ही कंपनियों के शेयर होल्डर्स को यहाँ पर ये एक यहाँ पर रेड अलर्ट मिलता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। अगले यहाँ पर से खबर निकल के आ रही है अदानी ग्रुप को लेकर। अदानी ग्रुप की एक कंपनी अदानी पावर, इस कंपनी को लेकर कंपनी को यहाँ पर से एक कंपनी का एक अग्रीमेंट हुआ है और ये अग्रीमेंट के अंदर कंपनी को यहाँ पर आने वाले 15 साल के लिए पावर सप्लाई करना है। तो यार ये पावर सप्लाई किस मतलब किनको करना है, तो भाई यहाँ पर से एक M P S E Z utilities limited करके एक कंपनी है, या यहाँ पर से ऑर्गेनाइजेशन मतलब जो भी यहाँ पर कंपनी है, इस कंपनी को यहाँ पर आने वाले 15 साल के लिए ये पावर सप्लाई करेगी अदानी पावर। तो ये एक यहाँ पर अग्रीमेंट है वो साइन किया गया है और ये जो यहाँ पर से कंपनी को आने वाले समय में जो यहाँ पर गुजरात मुंद्रा पोर्ट की मतलब गुजरात मुंद्रा पोर्ट के अंदर लॉन्ग टर्म पावर अग्रीमेंट के तहत इस कंपनी को यहाँ पर ऑर्डर मिला है, ठीक है। तो भाई अदानी पावर इस कंपनी को ज़रूर से ध्यान में रख के चलना, आने वाले समय में इस कंपनी के शेयर में भी एक अच्छी तेजी आ सकती है। मैं तो आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगा, अदानी ग्रुप से दूर रहो तो ज़्यादा अच्छा है, फ़ायदे में रहोगे। बाकी यार आप लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा रिस्की इन्वेस्टर हो और स्टॉक मार्केट में रिस्क है तो इसके करने आए हो तो आप लोग खरीदारी कर सकते हो, ठीक है। बाकी अगली खबर निकल के आ रही है सीम्स एंड RVNL इस कंपनी को लेकर। कंपनी को यहाँ पर से एक बहुत ही बड़ा ऑर्डर मिलता हुआ नजर आ रहा है। एक्चुअल में दो ऑर्डर्स मिलते हुए नजर आ रहे हैं गुजरात मेट्रो रेल कॉरपोरेशन इस कंपनी की तरफ से। और ये जो ऑर्डर्स है, सबसे पहला ऑर्डर है जो सूरत के अंदर मेट्रो फेज़ वन चल रहा है, उसका यहाँ पर कंस्ट्रक्शन को लेकर 40 किलोमीटर का यहाँ पर कवरेजिंग यहाँ पर देखने को मिलेगा। मतलब 40 किलोमीटर तक की यहाँ पर एक रेल की पटरी बिछाई जा रही है। इसके यहाँ पर से जो 38, ये 40 किलोमीटर में ना अलग अलग 38 यहाँ पर स्टेशंस बनाने हैं और दो यहाँ पर से डेपोस बनाने हैं, ठीक है। तो ये सूरत के अंदर इनको यहाँ पर बनाना है। और इसी के साथ साथ जो ये अहमदाबाद मेट्रो रेल का यहाँ पर जो फेज़ टू चल रहा है उसके अंदर कंपनी को 28 किलोमीटर कवरेजिंग वाला टोटल यहाँ पर से 28 सॉरी 23 स्टेशंस बनाने हैं और एक डेपो बनाना है, ठीक है। तो इसके लिए ये दोनों ही कंपनी को ऑर्डर मिला है। और ये जो यहाँ पर से ऑर्डर की अमाउंट है, सीम्स का यहाँ पर पार्ट है, उसको यहाँ पर छः सौ अस्सी करोड़ रुपीज़ के आसपास का ऑर्डर मिलता हुआ नज़र आ रहा है। और ये जो यहाँ पर से RVNL को भी यहाँ पर एक अच्छी खासी अमाउंट में पैसा मिलेगा इस ऑर्डर को कंप्लीट करने के बाद, ठीक है। तो इसकी वजह से आप लोग RVNL के शेयर को और सिम्स के शेयर को दोनों ही को नज़र में रख के चलना, इसकी वजह से कंपनी के शेयर्स में वापस से तेज़ी आ सकती है, ठीक है। तो यार मैं यहाँ पर से पर्सनली यही चीज़ बोलूँगा, rail Vikas Nigam limited company medium term के लिए अच्छी है, कंपनी के शेयर में इन्वेस्टेड हो, होल्ड एंड कंटिन्यू करके चलना। बाकी सिम्स की बात करें तो यार कंपनी ने पिछले एक साल में अच्छा पैसा बना कर दिया है और कंपनी यहाँ पर कंसिस्टेंसी के साथ ग्रो कर रही है। लॉन्ग टर्म में भी इस कंपनी ने कंसिस्टेंसी दिखाई है। ये कंपनी के शेयर में जो गिरावट आती है, ऐसी कोई गिरावट आती है तो यार खरीदारी करने के मौके रहेंगे, तो ये चीज़ आप लोगों को ज़रूर से बोलूँगा, ठीक है। अगली और लास्ट खबर निकल के आ रही है JSW Energy इस कंपनी को लेकर। कंपनी का यहाँ पर से एक आर्म है, इसको यहाँ पर इक्यावन मेगावाट की एक विंड प्रोजेक्ट को लेकर ऑर्डर मिलता हुआ नजर आ रहा है तमिलनाडु के अंदर। तो ये एक यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है जो आप लोग JSW Energy को लेकर ध्यान में रख के चलना। तो ये एक यहाँ पर खबर है जिसकी वजह से कंपनी के शेयर में थोड़ी बहुत तेजी बन सकती है, इससे बहुत ज़्यादा कोई तेजी तेजी का एक्सपेक्टेशन मत रखना, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.